What's up guys, दोस्तों मेरा नाम है नितिन और दोस्तों आज की वीडियो बनाने का मेरा केवल इतना ही मकसद है कि मुझे काफ़ी ज़्यादा बच्चों की कमेंट्स आ रही थी कि सर हमें subject change करना है अपना, हम किस तरह करें। तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है आप ही की रिकमेंड से, तो मैंने वीडियो को तैयार किया है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो को लाइक करना, क्योंकि आज की वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरह आप अपना subject change कर सकते हैं, वो भी अपने फ़ोन के साथ। तो दोस्तों जैसे कि आप इसमें देख रहे हैं, इस स्टूडेंट के हिस्ट्री में नाइनटीन मार्क्स हैं और ये इसके ये फेल है, एस वाई सी है इसके, और ये चाहते हैं कि इनको हिस्ट्री की जगह इनको कोई और सब्जेक्ट मिल जाए, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ऐसे बच्चे हैं जो एक एक सब्जेक्ट में, दो सब्जेक्ट में रह गए हैं और वो चाहते हैं यार कुछ हल्का सा कोई ऐसा सब्जेक्ट मिल जाए, क्योंकि ये हिस्ट्री काफ़ी टफ हो गया, तो चाहते हैं कि कोई ऐसा सब्जेक्ट मिल जाए जिससे वो आसानी से पास कर जाए, तो वो subject change करें। तो उनको पता नहीं है कहाँ पर जाके चेंज करना है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले आप जो मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें और वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि मैं आगे भी ऐसी एजुकेशन वीडियो डालता रहूँगा जो आपके समय समय पर काम आती रहेगी। तो दोस्तों आज के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इसके लिए सिंपली आपको N O S सर्च करना है। एन ओ एस सर्च करने के बाद आपको होम पे क्लिक करना है। दोस्तों ये आप फ़ोन पे कर सकते हैं अपने घर बैठे बैठे, ज़रूरी नहीं है आपको कंप्यूटर चाहिए इसके लिए। तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको एडमिशन पे जाना है। एडमिशन पे क्लिक करने के बाद पहले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके सामने ये खुल जाएगा इंटरफेस। अभी जैसे आप देख रहे हैं, इसमें आपको करना क्या है, आपको डैशबोर्ड पे जाना है। डैशबोर्ड पे जाने के बाद आपको ये ई सर्विस दिख रहा है ऑप्शन, इसको आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे आप देख रहे हैं, इसमें आपको नीचे जाना है, आप subject change कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करने के बाद। तो दोस्तों आपको क्लिक करना है, फिर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मांगेगा, आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपको डालना पड़ेगा। फिर उसके बाद उस पर ओ टी पी आएगा, ओ टी पी आपको जनरेट ओ टी पी पे क्लिक करना है। फिर ये ओ टी पी आएगा, आपको इसको भरना है one six six three two three, तो इसको सबमिट कर देना है। उसके बाद आपके स्क्रीन पे खुल जाएगा। आपको इसमें देखना है एलिजिबिलिटी सब्जेक्ट फॉर चेंज। अगर आप एलिजिबल हैं तो इस तरह से आप क्लिक करके अपना subject change कर सकते हैं। यहाँ पर आपको भरना है कि जो सब्जेक्ट आपको लेना है और जो सब्जेक्ट आपको नया है वो आपको भरना है, और सिंपली जाके पे नाउ पे कर देना है। इस तरह आपका ये भर जाएगा। और अगर किसी बच्चे को फिर भी कोई डाउट है वो नीचे कमेंट में मेरे को भेजे।